नमस्कार, मैं प्रिया। आज है इकतीस जनवरी। आइए जानते हैं Bihar की पच्चीस बड़ी खबरों को। Bihar में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया गया SaraswatiPuja. Bihar में तीस जनवरी को बड़े ही हर्षोल्लास के साथ SaraswatiPuja का त्यौहार मनाया गया। पूजा को लेकर जगह जगह पर मां सरस्वती की मूर्ति स्थापित की गई थी। वहीं अगर हम खगड़िया जिले की बात करें तो खगड़िया के अंतर्गत आने वाले लाभगांव पंचायत में मां सरस्वती के भव्य मेले का आयोजन किया गया था। आपको बता दें, लाभगांव पंचायत में इस भव्य मेले का आयोजन पिछले सौ सालों से किया जा रहा है। I G I M S Patna ने Senior Resident पद के लिए निकाली रिक्तियां। Patna के I G I M S ने साल दो हज़ार बीस में Senior Resident और ट्यूटर के लिए पैंतालीस रिक्तियों पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए अगर हम शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो प्रासंगिक अनुशासन में एम एस, एम डी और केंद्रीय या राज्य चिकित्सा परिषद के साथ पंजीकृत होना अनिवार्य होगा। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार I G I M S dot O R G पर जाकर आवेदन भर सकते हैं और इसके साथ ही इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारियां आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाकर ले सकते हैं। Bihar छात्र JDU ने जारी की जिला अध्यक्षों की सूची। Bihar छात्र JDU ने सभी जिला अध्यक्षों सहित प्रदेश कार्य समिति के सदस्यों की सूची जारी कर दी है, जिसमें JDU के छात्र संगठन के जिला अध्यक्ष, बारह विश्वविद्यालय अध्यक्ष एवं सौ सदस्यीय पदाधिकारी का नाम शामिल है। इतना ही नहीं, JDU छात्र संगठन ने सुविधा को ध्यान में रखते हुए पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय को दो भागों में बांटने का ऐलान किया और साथ ही विश्वविद्यालय अध्यक्ष की घोषणा भी कर दी। बैंकिंग सेवा के विस्तार के लिए उप मुख्यमंत्री ने लिखा पत्र। साल दो हज़ार बीस का बजट बस कुछ ही दिनों में पेश होने वाला है, जिसको ध्यान में रखते हुए उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने केंद्रीय वित्त मंत्री से Bihar के लिए अपील करने का सिलसिला शुरू कर दिया है। इसी क्रम में उन्होंने Bihar में बैंकिंग सेवा के विस्तार को लेकर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को पत्र जारी किया है, जिसके जरिए उन्होंने सीतारमन से ग्रामीण क्षेत्रों में बैंकिंग की सुविधाओं को बढ़ाने की अपील की है और ग्राम पंचायतों को बैंक शाखाओं से जोड़ने का आग्रह किया है। इसके साथ ही उन्होंने गन्ना उत्पादक क्षेत्रों में ए टी एम की सुविधा उपलब्ध करवाने की भी अपील की है। सिपाही पद पर जल्द ही की जाएगी नियुक्तियां। पुलिस विभाग का हिस्सा बनकर देश की सेवा की इच्छा रखने वाले सभी युवाओं के लिए अहम सूचना। सिपाही बहाली परीक्षा दो हज़ार नौ का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, जिसमें कुल मिलाकर बारह सौ अड़तालीस अभ्यर्थियों के पास होने की पुष्टि की गई है, जिसके पश्चात इन सभी पास हुए अभ्यर्थियों की नियुक्ति की प्रक्रिया जल्द से जल्द करवाने की सूचना चयन परिषद ने जारी की है। आपको बता दें, पास हुए इन सभी अभ्यर्थियों की पच्चीस जिला पुलिस बल और बी एम पी में नियुक्ति की बात पर सोच विचार किया जा रहा है। तीन दिवसीय बौद्ध महोत्सव का आज होगा समापन। बोधगया में आयोजित तीन दिवसीय बौद्ध महोत्सव का शुभारंभ उनतीस जनवरी से हो गया है और आज इस समारोह का समापन भी हो जाएगा। जहां इस महोत्सव की शुरुआत मुख्यमंत्री nitish kumar के उद्घाटन से हुई, वहीं पहले दिन इस महोत्सव के मंच से बौद्ध भिक्षुओं के सत्तू पाठ कर उद्घाटन की शुरुआत की थी। आपको बता दें, इस महोत्सव के लिए मुख्यमंत्री nitish kumar हवाई यात्रा के साथ गया पहुंचे थे। वहीं आयोजित इस तीन दिवसीय कार्यक्रम में हर दिन विभिन्न कलाकारों का आना जाना भी देखने को मिला।
Bihar B Ed C E T के लिए आवेदन की प्रक्रिया एक फरवरी से होगी शुरू। Bihar से बीएड की पढ़ाई करने की इच्छा रखने वाले सभी अभ्यर्थियों के लिए अहम सूचना। Bihar में जल्द ही सभी सरकारी और गैर सरकारी कॉलेजों में बीएड में नामांकन की प्रक्रिया एक फरवरी से शुरू होगी। इसके साथ ही नामांकन परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन दो मार्च तक स्वीकार किए जाएंगे। वहीं इसके एंट्रेंस एग्जाम का आयोजन उनतीस मार्च को किया जाएगा, जिसकी आधिकारिक अधिसूचना नोडल एजेंसी ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय ने जारी कर दी है। Bhagalpur Junction अब दिखेगा नए अवतार में। सभी भागलपुर वासियों के लिए अहम सूचना। जल्द ही Bhagalpur Junction का लुक बदला बदला सा नजर आने वाला है, क्योंकि रेलवे विभाग Bhagalpur Junction को संवारने की मुहिम शुरू करने वाला है, जिसके तहत अब Bhagalpur Junction की दीवारों पर बैनर और होर्डिंग की जगह मिथिला और मधुबनी पेंटिंग से बनाई गई कलाकृतियों का नजारा देखने को मिलेगा। आपको बता दें, Bhagalpur Junction पर किए जा रहे बदलावों की समीक्षा करने डी आर एम वरीय अधिकारियों के साथ पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने स्टेशन समेत बन रहे देश के सबसे बड़े वर्टिकल गार्डन की भी समीक्षा की। बौद्ध महोत्सव के लिए Bihar पहुंची हेमा मालिनी ने Bihar की तारीफ में कही बड़ी बात। बोधगया में आयोजित बौद्ध महोत्सव में पहले दिन अपने नृत्य से महोत्सव का शुभारंभ करने पहुंची हेमा मालिनी ने Bihar की विकास व्यवस्था को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि अब Bihar में बदलाव दिख रहा है। इसके साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री nitish kumar द्वारा शुरू किए गए योजनाओं की भी खूब सराहना की। साथ ही जनता से यह भी अपील किया कि Bihar सरकार जनता के लिए कई महत्वपूर्ण योजनाओं पर काम कर रही है, इसलिए Bihar की जनता सरकार का हर कदम पर साथ दे। SaraswatiPuja के अवसर पर मुख्यमंत्री nitish kumar ने प्रदेशवासियों को दी बधाई। SaraswatiPuja का समापन हो चुका है। वहीं SaraswatiPuja के शुभ अवसर पर मुख्यमंत्री nitish kumar ने प्रदेशवासियों को सुबह सुबह ही पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं दी। इसके साथ ही मुख्यमंत्री nitish kumar ने लोगों से पूरे उत्साह और श्रद्धा के साथ ऋतुराज बसंत के आगमन पर और साथ ही ज्ञान की देवी मां सरस्वती की पूजा आराधना करने का और शांति व्यवस्था बनाए रखने का आग्रह भी किया था। दरोगा अभ्यर्थी चार फरवरी को उतरेंगे सड़कों पर। दरोगा बहाली परीक्षा के दौरान प्रश्न पत्र लीक होने समेत कई मांगों को लेकर दरोगा बहाली की परीक्षा में सम्मिलित होने वाले सभी अभ्यर्थी ने चार फरवरी को Bihar बंद का आह्वान किया है, जिसके लिए इन सभी अभ्यर्थियों ने पहले Patna कॉलेज में बैठक का आयोजन किया था, जिसके पश्चात ही इस फैसले की घोषणा की गई। Bihar सरकार ने सभी सरकारी स्कूलों के लिए जारी किए जरूरी दिशा निर्देश। सरकारी स्कूल में पढ़ रहे सभी छात्रों के लिए अहम सूचना। Bihar सरकार ने सभी सरकारी स्कूल के छात्रों के लिए बड़ा ऐलान किया है, जिसके तहत Bihar सरकार ने सभी स्कूलों को निर्देश जारी करते हुए यह कहा है कि एक फरवरी के बाद से सभी सरकारी स्कूलों में मिड डे मील में सभी छात्रों को दूध और सब्जी मुहैया करवाया जाए। इसके साथ ही सभी छात्रों को खेती करने के तरीके से भी अवगत करवाने का निर्देश जारी किया है। आपको बता दें, Bihar सरकार की इस नई पहल की शुरुआत मुजफ्फरपुर जिले से होगी, उसके बाद ये तमाम जिले में लागू कर दिया जाएगा। शर्जील ने की अपनी गलती कबूल। अमर्यादित बयान के कारण सुर्खियों में आए Bihar के जहानाबाद के रहने वाले Sharjeel Imam ने अपनी गलती कबूल कर ली है और इस बात को भी माना है कि जोश में आकर उसने असम के खिलाफ बयानबाजी की थी। इतना ही नहीं, शर्जील ने यह भी माना है कि उसकी वीडियो के साथ किसी भी तरह का कोई फेरबदल नहीं किया गया था। जो बातें उसने कही है वही बातें मीडिया में सर्कुलेट की गई हैं। आपको बता दें, हाल ही में शर्जील का वीडियो मीडिया में आया था, जहां वो असम और सरकार के खिलाफ अप्रिय बयानबाजी कर रहा था।
कोरोना से निपटने के लिए Bihar सरकार है तैयार। चीन से निकला कोरोना धीरे धीरे करके तमाम देशों में पैठ बना रहा है, जिसके तहत भारत अपनी तैयारियों में जुट गया है। वहीं Bihar की बात करें तो Bihar सरकार भी कोरोना से निपटने के लिए पूरी योजना बना चुकी है, जिसके तहत Bihar स्वास्थ्य विभाग ने पंचायत स्तर पर जागरूकता कैंप के आयोजन का निर्देश जारी किया है, जिसके लिए मेडिकल टीम हर दिन लगभग अठहत्तर लोगों की जाँच कर रही है। हालांकि अभी तक Bihar में किसी भी व्यक्ति में कोरोना के लक्षण नहीं मिले हैं। छपरा के छात्रा में भी कोरोना के लक्षण नहीं मिलने की पुष्टि की गई है। अब आइए जानते हैं Bihar की इस जानी मानी हस्ती के बारे में। आज हम बात करेंगे अंजुम मनपुरी की। अंजुम मनपुरी का जन्म Bihar के गया जिले में हुआ था। अंजुम मनपुरी ने उर्दू पत्रकारिता को न केवल उर्दू साहित्य में बल्कि अपनी मूल्यवान सेवाओं के साथ उर्दू पत्रकारिता में भी उच्च स्तर और दर्जा दिया है। अंजुम मनपुरी की प्रारंभिक शिक्षा मौलाना खैरुद्दीन और मौलाना अब्दुल गफ्फार की देखरेख में हुई थी। उन्हें बचपन से ही अरबी, फारसी और उर्दू साहित्य में गहरी रुचि थी और एक छात्र के रूप में उन्होंने देश के कई प्रमुख साहित्य और कवियों के साथ संबंध बनाए थे। अंजुम मैनपुरी ने रहमा नामक एक पत्रकारिता लॉन्च की थी। अंजुम का पत्रकारीय जीवन इस पत्रिका से शुरू हुआ था। हालांकि यह पत्रिका लंबे समय तक नहीं चली थी, जिसके पश्चात अंजुम ने पत्रकारिता के क्षेत्र में कई सारे सराहनीय काम भी किए हैं, जिसके लिए उन्हें Bihar समेत पूरे देश में उर्दू पत्रकारिता के सबसे श्रेष्ठ पत्रकारों में गिना जाने लगा। राजगीर के सोन भंडार में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। ऐसी मान्यता है कि यह स्थान पर प्राचीन काल में जरासंध का सोन का खजाना था। कहा जाता है कि अब भी इस पर्वत की गुफा के अंदर अतुल मात्रा में सोना छुपा है और पत्थर के दरवाजे पर उसे खोलने का रहस्य भी किसी गुप्त भाषा में खुदा हुआ है। सोन भंडार नामक यह गुफा राजगीर के विभारगिरी पर्वत की तलहटी में स्थित है। महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर नेताओं ने दी श्रद्धांजलि। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि को तीस जनवरी को पूरे देश में मनाया गया, जहां पर सभी नेताओं ने अपने पार्टी की विचारधारा और एजेंडे को बाहर रखकर महात्मा गांधी को उनके पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि अर्पित की। वहीं राजधानी Patna की बात करें तो यहां भी गांधी घाट पर राज्यपाल फागू चौहान और मुख्यमंत्री nitish kumar ने बापू की मूर्ति पर माल्यार्पण कर अपने श्रद्धासुमन व्यक्त की है। ज्ञात हो, मुख्यमंत्री nitish kumar और फागू चौहान के अलावा महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि देने कई अन्य नेतागण भी मौजूद दिखे। JDU से निकाले गए Prashant kishor को राजद नेता दे रहे हैं संतावना। सी ए ए और एन आर सी को लेकर बार बार पार्टी की नीतियों पर सवाल उठाने वाले Prashant kishor के किस्से पर पूर्ण विराम लगा दिया गया है। उनकी बयानबाजियों से परेशान मुख्यमंत्री nitish kumar ने उन्हें पार्टी से बाहर निकाल दिया है, जिसके पश्चात अब राजद Prashant kishor से हमदर्दी दिखाने के लिए मैदान में सामने आया है। इसी क्रम में राजद नेता शिवचंद्र राम ने अपनी टिप्पणी देते हुए यह कहा है कि JDU पार्टी के अंदर लोकतंत्र नहीं है। अगर लोकतंत्र होता तो Prashant kishor और पवन वर्मा जैसे लोग आज भी पार्टी का हिस्सा होते। इसके साथ ही उन्होंने बातों ही बातों में Prashant kishor से अपील भी कर दी है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि गांधी जी ने जैसे अंग्रेजों को भगाया था, वैसे ही हम भी Bihar से nitish kumar को बाहर भगाएंगे। राजद ने Prashant kishor को पार्टी में शामिल होने के लिए किया आमंत्रित। JDU पार्टी द्वारा Prashant kishor को बाहर निकाले जाने के बाद Bihar में सियासत तेज हो गई है, जहां विपक्षी दल JDU के इस फैसले के बाद Prashant kishor को अपनी तरफ करने की जुगत में जुट गया है। इसी क्रम में राजद नेता तेज प्रताप यादव ने Prashant kishor के पार्टी से बाहर होने के बाद उन्हें राजद में सम्मिलित होने का न्योता दिया है, जिसके तहत बातों ही बातों में उन्होंने कहा है कि Prashant kishor जब चाहे राजद का हिस्सा बन सकते हैं, हम उनका तहे दिल से welcome करेंगे।
गिरिराज सिंह ने Sharjeel Imam को लेकर की टिप्पणी। भाजपा के बड़बोले नेता और Begusarai से सांसद गिरिराज सिंह ने जे एन यू के पूर्व छात्र Sharjeel Imam को लेकर बड़ा बयान दिया है। मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि उन्हें Sharjeel Imam के बयान को सुनकर उसके बिहारी होने पर शर्मिंदगी महसूस होती है। उन्होंने मीडिया से बातचीत में आगे कहा कि मुझे दुख है कि शर्जील का नाम Bihar के साथ जुड़ा हुआ है। शर्जील जैसे लोग शाहीन बाग में खड़े होकर लेबनान की तरह देश में अशांति फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। ए एस आई पी टी परीक्षा में पास हुई महिलाओं ने की तेजस्वी यादव से मुलाकात। ए एस आई पी टी परीक्षा में सम्मिलित होने वाली सभी महिलाएं अपनी मांग के साथ नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव से मिलने पहुंची, जहां पहुंचकर इन सभी महिलाओं ने तेजस्वी यादव से मुलाकात की और पुलिस ए एस आई की बहाली में पास महिलाओं को लंबाई श्रेणी में छूट देने की मांग की, जिसके पश्चात तेजस्वी यादव ने इन सभी महिलाओं से उनकी मांग को सरकार तक पहुंचाने का वादा भी किया। भारत और न्यूजीलैंड के बीच चौथा टी ट्वेंटी आज। भारत और न्यूजीलैंड के बीच पांच मैचों के टी ट्वेंटी सीरीज का चौथा टी ट्वेंटी आज वेलिंगटन के वेस्ट पैक स्टेडियम में साढ़े बारह बजे से खेला जाएगा। तीसरे मुकाबले में सुपर ओवर में जीत के साथ सीरीज जीत चुकी टीम इंडिया आज के मैच में प्लेइंग ग्यारह में बदलाव के साथ उतरेगी। तीसरे मैच के बाद कोहली ने इंटरव्यू में यह संकेत दिए थे कि नवदीप सैनी और वॉशिंगटन सुंदर को चौथे मुकाबले के प्लेइंग इलेवन में जगह दी जाएगी। आज भारत की संभावित प्लेइंग इलेवन में शामिल है विराट कोहली, रोहित शर्मा, के एल राहुल, श्रेयस अय्यर, मनीष पांडे, शिवम दुबे, यजुवेंद्र चहल, वॉशिंगटन सुंदर, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी और नवदीप सैनी। अजय देवगन के मैदान फिल्म का फर्स्ट लुक हुआ जारी। तानाजी जैसे शानदार फिल्म देने के बाद अब अजय देवगन अपनी दूसरी फिल्म के साथ एक बार फिर पर्दे पर आने वाले हैं। इस बार अजय अपनी अगली फिल्म मैदान लेकर आ रहे हैं, जिसका पोस्टर हाल ही में जारी किया गया है। ज्ञात हो अजय देवगन ने अपनी आने वाली फिल्म का पोस्टर खुद अपने सोशल मीडिया से शेयर किया है, जिसके नीचे कैप्शन में उन्होंने लिखा है, बदलाव लाने के लिए एक ही आदमी काफी है। वहीं दूसरे पोस्टर के कैप्शन में उन्होंने लिखा है कि यह कहानी है इंडियन फुटबॉल के गोल्डन फेज की, जिसके बाद से लोगों ने कमेंट करके इस फिल्म के पोस्टर की सराहना की है। अब आइए जानते हैं कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में। आज हम जानेंगे चावल से बने फेस पैक के बारे में। चावल हर किसी की रसोई में आसानी से मिलने वाला सामान है। चावल सेवन के साथ साथ चेहरे को चमकाने में भी अहम भूमिका निभाता है। तो आज हम आपको ऐसे दो फेस पैक के बारे में बताएंगे जिसमें चावल के इस्तेमाल से चेहरा साफ और गोरा हो जाएगा, साथ ही आपके ड्राइनेस की समस्या भी दूर हो जाएगी। इसके लिए आपको चावल के आटे में गुलाब जल और थोड़ा सा घी मिलाकर चेहरे पर पंद्रह मिनट के लिए लगाना होगा। यह प्रक्रिया आप हफ्ते में दो दिन कर सकते हैं। इसके साथ ही चावल के आटे के साथ टमाटर के रस को मिलाकर लगाने से भी चेहरे से टैनिंग और डार्क सर्कल की समस्या से निजात मिल जाएगा। कांग्रेस की कलह पर अशोक चौधरी ने दी अपनी प्रतिक्रिया। इस चुनावी साल में सभी पार्टियों में अनबन की खबरों का आना जाना लगा रहेगा। अभी हाल ही में JDU पार्टी के अंदर चल रहे अनबन का निष्कर्ष निकाला गया है। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस पार्टी के अंदर शत्रुघ्न सिन्हा को लेकर वाद विवाद का सिलसिला शुरू हो गया है, जिस पर अब JDU ने अपनी प्रतिक्रिया दी है, जिस पर अशोक चौधरी ने चुटकी लेते हुए यह कहा है कि कांग्रेस की शुरू से ही यूज एंड थ्रो की प्रथा चलती आ रही है। कांग्रेस कभी भी अपनी पुरानी आदतों से बाज नहीं आ सकता। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। तो आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। टी ट्वेंटी सीरीज जीतने के बाद आज भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेले जाने वाले चौथे मैच में भारतीय टीम को प्लेइंग ग्यारह में कोई बदलाव करना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।